फिरोजाबाद के थाना लाइन पार छेतर में रामनगर इस्थित छार बाग में चार दिन से लापता बालक का तैरता हुआ शव निर्माना धिन मकान के टैंक में तैरता मिलने से संसनी फैल गई परजनों ने 19 तारीक को बालक के गुम होने की सूचना ठाने में दर्ज कराई थी आज बालक का सब निर्माना धिन टेंक में मिलने से संसनी फैल गई जिसके बाद मौके पर पहुँची पुलिस ने परजनों के साथ बच्चे को ट्रोमा सेंटर पहुचाया जहां पर डाक्टरों ने बच्चे को मरत भोसित कर दिया परजनों ने बताया के लेंटर के मामले में परोसी से कई दिन पहले विवाद हुआ था जिसके बाद परोसी ने देख लेने की धमकी दी थी उन्होंने परोसी पर गला घौट कर हत्या करने का आरोप लगाया फिलाल पुलिस ने इस शब को कोश्ट मार्टम के लिए भेज कर मामले की जास शुरू कर दी है अबी में ऑफ्य को निगत्ते कम मालू पड़ा आपको मुझे आज मुझे आज मुझे मालून मेरे थी वी जास लूट कर देख लूंगा तो कोई यह दो कोई झाले ता लेंटर की बाहकोई तीँ अँट जूं थीए उसकी बात में तो लून्या है कि अधायतर तरह तारीक को एक आता सबसे आंजोर के मुझे जो पैसा चाहिए मैं दूंगा इन पर बवस्ता नहीं मैं दूंगा अपने तरफ से मेरा भाज़ देदो किसी से पहत चूए मैं पूरी बस्ती के पहत चूए दो दिन से लापता था यह नहीं अधायता किस तरह का अधायतर दिन हो एक आज ही मारा निकला है आज ही सुए मारा है आज ही किस थारीक है अठारेसा एक चौता दिन है ठीक तरीक बच्चा आया था किस तरह का मामला था पानी में डूबा हुआ था और अमत अवस्ता में आता हैं तरह किस वह ऐसे मौत हुए होगी उसकी नहां पानी में डूमने हो जासी है उमर क्या है सर उसकी करीब 6 साल